हेलो my YouTube family, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो देख सकते हैं आज हम लेके आए हैं आप लोगों के लिए बहुत ही स्पेशल Recepi जो कि है Chole Bhature. Chole Bhature एक ऐसी Recepi है जिसके लिए हमारा प्यार कभी कम नहीं होता। ये बहुत ही स्पेशल डिश है जिसको हम खाने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। जितना दे दो उतना खाने का मन करता है। भटूरे हमारे इतने नरम और इतने मुलायम फ्रेश बन के तैयार हुए हैं कि दूसरे दिन भी आपको बिल्कुल कड़े नहीं, बिल्कुल सॉफ्ट ही लगेंगे अगर आप तोड़ के इसे खाओगे तो। और छोले भी हम बहुत ही सिंपल और घर के मसालों से इसे हम बनाने वाले हैं। कोई भी एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट आपको नहीं चाहिए, घर में बने मसाले से हम इसे बहुत ही ईजिली बना सकते हैं। तो चलिए आज की मज़ेदार Recepi की शुरुआत करते हैं। तो लेना है आपको एक बाउल, उसमें डालना है वन बाई थर्ड कप सूजी और हाफ कप दही। अगर दही आपकी खट्टी हो तो भटूरे जो हैं वो और भी सॉफ्ट और फूले फूले बन के तैयार होंगे। फिर इसमें डालना है हाफ टेबल स्पून नमक, हाफ टेबल स्पून शुगर और इसको अच्छे से डाल के मिक्स करना है और दो से तीन मिनट तक आपको इसे अच्छे से फर्मेंटेशन के लिए रेस्ट पे रख देना है। देख सकते हैं कितने अच्छे से ये मिक्स हो चुका है। तो मैं इसे तीन से चार मिनट के बाद इसमें यूज़ करूँगी मैदा। तो यहाँ तीन से चार मिनट हो चुके हैं। मैंने इसमें ऐड करा है दो कप मैदा और हाफ टेबल स्पून डाला है Baking Soda. अगर आपके पास Baking Soda ना हो तो आप इसके जगह इनो का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे अच्छे से हल्के हाथों से हमें मैश करना है, बिल्कुल अच्छे से सूजी को मैदे में मिक्स करना है और उसके बाद नॉर्मल पानी से आपको हल्का हल्का पानी देके बिल्कुल सॉफ्ट डो बना के तैयार करना है। देख सकते हो। और जब ये डो अच्छे से बनके तैयार हो जाए तो इसे आपको रेस्ट पे रखना है। और इसकी सबसे ख़ास बात ये है कि आप डो को जितना देर रेस्ट पे रखोगे भटूरे उतने ही फूले फूले बनेंगे। मैं तो सजेशन करूँगी आप दो से तीन घंटे रख दो तो भटूरे और ही लाजवाब बनेंगे। लेकिन अगर आपको बनाना है तो कम से कम एक घंटा तो पहले रखना है आपको डो बना के। अगर एक घंटे नहीं रखोगे तो आपके भटूरे उतने ज़्यादा नहीं फूलेंगे और उतने सॉफ्ट भी नहीं होंगे, क्योंकि ये जितने ज़्यादा रेस्ट पे होते हैं उतने ज़्यादा ये फूलते हैं और उतने ही अच्छे स्वाद के लगते हैं। तो मैंने यहाँ डो बना के अच्छे से एक घंटे के लिए रेस्ट पे रखा है। तब तक इधर हम बना के तैयार करते हैं छोले। तो मैंने यहाँ छोले को रात भर पानी में भिगो लिया था और छोले बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। और फिर मैंने ये लिया है टी स्ट्रेनर। अगर आपको इसकी लिंक चाहिए तो मैं इसका लिंक जो है वो कमेंट बॉक्स में या डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगी, आप जाके परचेज़ कर सकते हो। और ये बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में मिला है। और इसमें हम ऐड करेंगे चाय पत्ती, बड़ी इलायची और दालचीनी। इससे टेस्ट काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस होता है छोले का और कलर भी जो है चाय पत्ती की वजह से काफ़ी ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो फिर लेना है कुकर और ये छोले को जो हमने रात भर पानी में भिगो के रखा था इसे हम ऐड करेंगे कुकर में और फिर उसमें हम डाल देंगे ये टी स्ट्रेनर, देख सकते हो। फिर ऐड करेंगे नमक। नमक बाद में भी पड़ेंगे तो, लेकिन यहाँ थोड़े से मैंने नमक ऐड करे हैं और पानी डाला है दो ग्लास के अप्रॉक्स। और छोले को उबालना है आपको कम से कम पाँच से छः सीटी तक। और जब पाँच से छः सीटी आ जाए तब आप छोले को खोल के देखो ढक्कन।
कितने ही लाजवाब कलर आए हैं चाय पत्ती के कारण और बहुत ही अच्छा फ्रेगनेंस आ रहा है क्योंकि मैंने इसमें दालचीनी और इलायची ऐड करा था। और इस टी स्ट्रेनर को आराम से आप इजीली निकाल सकते हैं और ये देख सकते हो छोले हमारे कितने ही अच्छे सॉफ्ट हो चुके हैं। बिल्कुल ये 90 परसेंट तक हमें छोले को अच्छे से कुक कर लेना है। अगर आपको लगे कि पाँच छः छः सीटी में नहीं पके हैं तो आप एक से दो सीटी और लगा सकते हो। और उसके बाद फिर लेना है आपको पैन, उसमें ऐड करना है ऑयल और फिर कुछ खड़े गरम मसाले जैसे जीरा, तेज़पत्ता, इलायची, दालचीनी का टुकड़ा, जावित्री, ये सब आप मसाले ऐड कर दो और फिर ऐड कर दो बारीक कटे हुए प्याज। और प्याज दो मिनट तक आपको फ्राई करना है और फिर ऐड करना है आपको अदरक लहसुन का पेस्ट, जिसका टेस्ट काफ़ी ही ज़्यादा इन्हेंस होता है। और इसे अच्छे से हम एक से दो मिनट तक फ्राई करेंगे। फिर ऐड करेंगे हम बारीक कटे हुए टमाटर। आप चाहें तो पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन पेस्ट का जो होता है ना वो अलग टेस्ट आता है। तो मैं तो रिकमेंड करूँगी आपको कि आप बारीक काट के ही यूज़ करें, इससे टेस्ट काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस होता है। आप एक बार इस तरीके से ट्राई करके देखें। फिर आपको इसमें ऐड करना है कुछ बेसिक से मसाले जैसे कि धनिया पाउडर, हल्दी powder, Kashmiri red chilli powder और Garam Masala. सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर ऐड करेंगे हम वन टेबल स्पून के अप्रॉक्स Chole Masala, जिससे टेस्ट काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस होता है। और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, एक से दो मिनट तक पकाएंगे और जब तेल सेपरेट होने लगे तब इसमें हम छोले जो हमने बॉईल करके रखे थे वो डाल देंगे। इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे और एक से दो मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम पे आपको पकाना है। और उसके बाद इसमें हम डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक। नमक ध्यान रहे, छोले उबालते वक्त भी हमने ऐड करा था और फिर से डाल रही हूँ, तो नमक आप उसी अकॉर्डिंग डालें। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे आमचूर पाउडर। इससे टेस्ट काफ़ी ही ज़्यादा इन्हेंस होता है। अगर आपके पास आमचूर पाउडर ना हो तो आप इसके जगह अनार के दाने भी डाल सकते हो। और उसके बाद इसमें हम डालेंगे ल्यूक वार्म वाटर। इससे छोले जो हैं वो और भी ज़्यादा सॉफ्ट होंगे। और इसे सीटी लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने छोले को जो है नाइन्टी परसेंट ऑलरेडी कुक कर रखा था, बाकी टेन परसेंट ही पकाना है हमें। तो पानी डाल के आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उसके अकॉर्डिंग आपको पानी डालना है और उसके बाद इसे लो फ्लेम पे दस मिनट तक कवर करके पका लो। उसके बाद देखो क्या ही छोले की रंगत है, बहुत ही अच्छे से ये छोले पक के तैयार हुए हैं। आप चाहो तो छोले को थोड़े मैश कर लो जिससे ग्रेवी थोड़ा थिक हो सके। और देखो छोले कितने अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो हमारा छोला तो बनके तैयार है। अब इसमें हम लगाएंगे एक तड़का। तो तड़के के लिए हमने चढ़ाया है पैन, उसमें ऐड करा है बहुत ही कम वन टेबल स्पून के अप्रॉक्स ऐड करा है घी, तीन से चार लहसुन की कलियां को चॉप्ड करके ऐड करा है, तीन से चार हरी मिर्च को बीच से काट के ऐड करा है और फिर ऐड करेंगे हम कसूरी मेथी।
उसके बाद इसे अच्छे से एक मिनट तक इसे पका लेंगे। आप चाहें तो कश्मीरी रेड चिली भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ नहीं ऐड करा क्योंकि छोले में ऑलरेडी बहुत अच्छे कलर आ चुके हैं। फिर क्या, तड़के को छोले में लगाओ, गार्निश करो धनिया पत्ते से और ये हमारा बहुत ही मज़ेदार छोले बनके तैयार हैं। आप इसकी कंसिस्टेंसी थिक या पतला आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो। मैंने इतना कंसिस्टेंसी रखा है, थोड़े थिक ही रखे हैं क्योंकि भटूरे में सर्व करने वाले हैं। ज़्यादा पानी अच्छे नहीं होते, वो चावल के साथ खाने के लिए बनाना हो तो आप ज़्यादा पानी का यूज़ कर सकते हो। तो ये देखो हमारा टेस्टी टेस्टी छोला बनके तैयार है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में जो कि है भटूरे। तो लगभग यहाँ एक घंटे हो चुके हैं और आटे अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं और इसे फिर से आपको मिलाना है पटक पटक के, जितना हो सके उतना पटको, उतने ही ये फूल के तैयार होंगे। और इसके बाद इसमें से बॉल्स काट लो छोटे छोटे और उसके बाद आपको लेना है बेलना और इसे अच्छे से रोल कर लो। अगर आपको ये चिपचिपा लगे तो आप चाहो तो इसमें सूखे मैदे के ऊपर से डाल के यूज़ कर सकते हो या फिर आप यूज़ ऑयल भी कर सकते हो, लेकिन मैं तो सजेस्ट करूँगी हल्के सूखे मैदे ऊपर से डस्टिंग कर लो और उसके बाद अच्छे से रोल कर लो। उसके बाद क्या, ये देखो भटूरे को ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा पतला, आपको मीडियम में बिल्कुल बेल के तैयार करना है। और तेल आपको पहले से गर्म होने के लिए चढ़ाना है क्योंकि जितने गर्म तेल रहेंगे उतने अच्छे से भटूरे फूल के तैयार होंगे। तो भटूरे को गर्मा गर्म तेल में डालो और कलछी से तेल ऊपर भटूरे के ऊपर डालते रहो ताकि ये बहुत ही अच्छे से फूल सके। तो देख सकते हो भटूरे कितने अच्छे से ये फूल के तैयार हुए हैं। उलट के पलट के अच्छे से पका लो दोनों तरफ से। आपको जितना डार्क करना हो उतने आप अपने अकॉर्डिंग क्रिस्पी क्रिस्पी होने तक इसे आप फ्राई कर सकते हो। और उसके बाद क्या, ये देखो हमारे भटूरे बनके तैयार हैं, बिल्कुल फूले फूले भटूरे बने हैं ना। बस क्या, अब आपको सारे भटूरे को इसी तरीके से बेल के फ्राई कर लेना है और उसके बाद आपको लगानी है थाली। बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल थाली ये लगने वाली है। तो मैंने यहाँ भटूरे लगाए हैं, छोले लिए हैं और उसके बाद इसमें हम ऐड करा है कच्चा प्याज। कच्चे प्याज का तो टेस्ट ही कुछ और होता है, भटूरे के साथ कच्चा प्याज ना मिले तो फिर मज़ा ही क्या होता है। तो हमने यहाँ भटूरे के साथ कच्चे प्याज और नींबू को रखा है। आप चाहो तो अचार भी यूज़ कर सकते हो, भटूरे के साथ तो अचार भी बहुत लाजवाब लगता है, तो आप खट्टेपन के लिए अचार भी यूज़ कर सकते हो। और ये हमारा छोले भटूरे का थाली बनके तैयार है। आप बिल्कुल हाइजीन तरीके से आप इसे घर में बना के बच्चों को, मेहमान को और किसी भी ओकेज़न पे आप इसे बना के सर्व कर सकते हो। बहुत अमेजिंग Recepi है, एक बार ट्राई करना तो बनता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ये देखो मैं आपको भटूरे तोड़ के दिखा रही हूँ, कितने जालीदार बनके तैयार हुए हैं, है ना। तो बहुत ही सॉफ्ट भटूरे बनके तैयार हुए हैं। तो खाओ पियो, एंजॉय करो, खुश रहो, मज़े करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.